आज के इस वीडियो में दोस्तों हम दो फोन्स को करने वाले हैं कंपेयर, जो कि आपको 15000 के नीचे देखने को मिल जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ये है POCO X6 Neo 5G और यहाँ पर से दूसरा फोन है Realme का Narzo 70 5G जो कि अभी जस्ट ही लॉन्च हुआ है। तो दोनों फोन को हम अच्छे से टेस्ट करके कंपेयर कर चुके हैं, हर एक पैरामीटर्स के बारे में आपको बताएंगे और वीडियो के एंड तक में आपको पता चलेगा कि आपके लिए कौन सा बेस्ट रहने वाला है। वीडियो को पूरा देखना भाई और थोड़ा सा भी अगर सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो हमेशा की तरह दोस्तों शुरू से शुरुआत करते हैं। यहाँ पर से पहले प्राइसिंग डिटेल्स आप देख लो, जो भी रैम एंड स्टोरेज मॉडल्स आपको मिलते हैं। अगर बॉक्स कंटेंट की बात करते हैं तो Realme के अंदर आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाएगा एडाप्टर जो कि 45 वाट की रेटिंग के साथ आता है और साथ ही साथ टाइप ए टू टाइप सी का केबल और इसके साथ साथ एक केस भी आपको दिया गया है। यहीं पर से दोस्तों एक और चीज़ है जो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। खैर यहाँ पर से अगर आप पोको देखते हैं तो थर्टी थ्री वाट का एडाप्टर आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाता है दोस्तों और यहाँ पर से भी आपको type A to type C का केबल और एक केस दिया जाएगा। अब जो यहाँ पर से मेन डिफरेंस आपको मिलने वाला है ना, वो अगर आप इसके बॉक्स को देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि Realme के फोन में ना आपको छह महीने का एक्सटेंडेड वारंटी देखने को मिलता है। तो ये एक एक्स्ट्रा बोनस हो जाता है उन लोगों के लिए जिनके वारंटी मैटर कर जाता है और यहाँ पर से स्टैंडर्ड वन ईयर का आपको वारंटी मिलेगा। यहीं पर से दोस्तों अगर हम फिजिकल लुक की बात कर लेते हैं तो दोनों फोन काफी अच्छा लुक वाइज आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर से जो थिकनेस है वो ब्रांड के अकॉर्डिंग मैं आपको मेंशन करके दिखा दे रहा हूँ और फोन जो हल्का है वो यहाँ पर से मुझे ना पोको का फोन थोड़ा ज्यादा हल्का लग रहा है और यहाँ पर से हम चेक करके भी दिखा देते हैं आपको। आप देख सकते हैं 177 ग्राम अप्रॉक्स पोको है, तो यहाँ पर से जो Realme का फोन है वो अप्रॉक्स 189 ग्राम का निकल के आता है। तो ऑब्वियसली यार ये 10 ग्राम का डिफरेंस आपको जरूर फील होगा अगर आप दोनों को होल्ड करोगे तो। वैसे लेफ्ट प्रोफाइल की बात करते हैं तो Realme का फोन पूरी तरीके से क्लीन है। यहीं पर से पोको के फोन में यहाँ पर से आपको सिम स्लॉट मिलता है, जहां पर से आपको हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है। यहीं पर से नीचे की तरफ से आप देखते हैं तो आपको Narzo के अंदर मिल जाएगा सिम स्लॉट, जहां पर से अगेन हाइब्रिड स्लॉट है। बाकी दोनों फोन में आप पर आपको मिल जाता है मेन माइक्रोफोन, टाइप सी का पोर्ट और स्पीकर के वेंट्स आपको दिए गए हैं। यहीं पर से दोस्तों अगर आप राइट साइड में देखते हैं तो यहाँ पर से Realme के फोन में आपको मिल जाएगा पावर ऑन ऑफ का button, volume up and down के की, और यहीं पर से पोको के फोन में यहाँ पर से ना फिंगरप्रिंट सेंसर दे दिया गया है और यही पावर ऑन ऑफ का बटन है और यहाँ पर से ऊपर की तरफ से वॉल्यूम अप एंड डाउन के की मिलेंगे। तो जो यहाँ पर से आपको Realme का फोन मिलता है दोस्तों उसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहीं पर से ऊपर की बात करते हैं तो यहाँ पर से आपको मिल जाएगा सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन। इसके अलावा यहाँ पर से स्पीकर भी दिया गया है, थ्री पॉइंट फाइव एम जैक भी दिया गया है Realme के फोन में। यहाँ पर से अगर आप पोको को देखते हैं तो सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन है, आईआर सेंसर दिया गया और थ्री पॉइंट फाइव एम जैक है। यहाँ पर से आपको सेकेंडरी स्पीकर नहीं मिलता है, तो डुअल स्पीकर का सपोर्ट आपको Realme के फोन में मिलेगा। और बैक Camera की बात करते हैं तो मेगापिक्सल्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पोको में थोड़ा ज्यादा मिलेगा, लेकिन हाँ वाइड लेंस आपको दोनों फोन में नहीं दिया गया है। यहीं पर से दोस्तों अगर हम फ्रंट की बात कर लेते हैं, वहां पर आपको पंच होल दिया गया है और सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया जाता है दोस्तों दोनों ही फोन में। यहीं पर से दोस्तों अगर हम डिस्प्ले की बात करते हैं तो दोनों फोन के डिस्प्ले के जो भी आपको स्पेसिफिकेशन मिलते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑब्वियसली आपको दोनों में एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, क्वालिटी काफी अच्छी मिलती है, फुल एचडी पैनल आपको दिया जाता है दोस्तों।
और यहाँ पर से ना जो रेजोल्यूशन है वो दोनों के काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। धूप में अगर आप ब्राइटनेस को चेक करते हैं तो यहाँ पर से नार्जो में थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा, बट प्रैक्टिकली बहुत छोटा सा स्लाइट सा डिफरेंस आपको मिलता है। एंड फ्रंट से दोस्तों जो आपको डिस्प्ले अच्छा लगेगा वो आपको पोको का लगेगा, क्योंकि बेजल एंड चिन आप देख सकते हैं बहुत मिनिमल है। यहीं पर से अगर आप रियलमी को देखते हैं तो थोड़ा सा आपको एवरेज टाइप का आपको मिलेगा। यहीं पर से एचडीआर जो प्लेबैक है वो आपको यहाँ पर से पोको के अंदर नहीं मिलता है, यही चीज आपको नार्जो के अंदर दे दिया गया जो कि आप देख सकते हैं। यहीं पर से दोस्तों अगर हम रिफ्रेश रेट की बात करते हैं तो दोनों में आपको 120 हर्ट्ज का सपोर्ट देखने को मिलता है। चलो देखते हैं यूआई में किस तरीके से सपोर्ट है। तो हाँ जी, 120 हर्ट्ज दोनों में काफी अच्छे से काम करता हुआ दिखेगा। क्रोम ब्राउजर की बात करते हैं तो यहाँ पर से 120 हर्ट्ज दोनों ने मेंटेन किया है जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों। और यहीं पर से यूट्यूब को भी प्ले करके यहाँ पर से चेक कर लेते हैं तो यूट्यूब पे यहाँ पर से दोनों में 60 हर्ट्ज पे स्विच हो गया है। हालांकि मैंने स्मार्ट स्विच को ऑन नहीं किया था, दोनों को मैंने 120 हर्ट्ज पे रखा था, बट यहाँ पर से एक्सपीरियंस वाइज अगर देखा जाए ना दोनों काफी अच्छे से आपको परफॉर्मेंस दे देंगे। अब चलो बात कर लेते हैं फोटोज के बारे में। तो मैंने बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक किए हैं। वैसे बैक में आप पर 50 मेगापिक्सल मिल रहा है, फ्रंट की बात करते हैं तो 16 मेगापिक्सल दोनों में मिलता है। और पिक्चर्स यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों, दोनों की डिटेल्स काफी अच्छी निकल के आती है। थोड़ा मोड़ा कलर साइंस का फर्क आपको मिलेगा। जो रियलमी का फोन है उसमें ना थोड़ा सैचुरेटेड टाइप का आपको मिलता है इमेजेस। बाकी यहाँ पर से पोको में one X, two X, three X का ऑप्शन मिलेगा। नार्जो के अंदर आपको one X and two X का ऑप्शन देखने को मिलता है। एंड फ्रंट Camera की बात करते हैं तो यहाँ पर भी लो लाइट में अच्छे पिक्चर्स निकाल करके दे देता है प्राइस के अकॉर्डिंग। बाकी नॉर्मली जो डे लाइट कंडीशन है उसके भी पिक्चर्स आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी थोड़ा सा जो Narzo 70 है वो हल्का सा सैचुरेटेड टाइप के पिक्चर्स आपको निकाल के देता है। हालांकि यहाँ पर से दोस्तों Camera मोड की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं सारे ऑप्शंस काइंड ऑफ आपको देखने को मिलते हैं। हालांकि नाइट मोड में ना आपको यहाँ पर से बैक Camera का ऑप्शन मिलता है, फ्रंट में नहीं ये स्विच होता है। लेकिन यहाँ पर से अगर मैं आपको रियलमी का फोन दिखाऊं तो बैक Camera भी यहाँ पर से यूजेबल है एंड नाइट में आपको ना जो यहाँ पर आपको मिलता है फ्रंट Camera वो भी यूजेबल है। हालांकि यहाँ पर से दोस्तों अगर हम वीडियो टर्म्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर से मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जो पोको का फोन है उसमें टेन एटी थर्टी एफपीएस का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर से आपको ना सेवन ट्वेंटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। फोर के का ऑप्शन नहीं दिया गया है। फ्रंट Camera की बात करते हैं तो टेन एटी थर्टी एफपीएस पे ही रिकॉर्ड कर सकते हो आप, जो कि देख सकते हैं। यहाँ पर से अगर आप देखते हैं रियलमी के फोन को तो आपको टेन एटी का ऑप्शन मिल जाता है with sixty F P S and four K thirty F P S पे। फ्रंट Camera की बात करते हैं तो यहाँ पर से टेन एटी थर्टी एफपीएस तक का ऑप्शन मिलता है। चलो जो भी हमने रिकॉर्डिंग किया था वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
और ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट Camera का वीडियो सैंपल फुटेज। मैं नॉर्मली चल रहा हूँ, आपको अंदाज़ा मिल रहा होगा। स्टेबलाइजेशन यहाँ पर से नार्जो के अंदर ना डेडिकेटेड दिया गया था, तो मैंने उसको इनेबल किया है ताकि आपको बेहतर आइडिया मिले। ऑडियो भी इसी से रिकॉर्ड हुई है और बाकी तो आपको समझ में आ ही गया होगा फ्रंट Camera कैसा परफॉर्म करता है।
और ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के बैक Camera का वीडियो सैंपल फुटेज जो कि आप देख सकते हैं। मैं नॉर्मली चल रहा हूँ, रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और आपको यहाँ पर से डायनामिक रेंज का भी अंदाज़ा मिल रहा होगा किस तरीके से लाइट को बैलेंस कर रहा है। बाकी यहाँ पर से थोड़ा सा और चल करके देखते हैं
लाइट और ओवरऑल स्टेबलाइजेशन कैसा निकल के आता है।
तो बहुत सारे Camera सैंपल्स आपने खुद देख लिया होगा, जजमेंट भी आपको मिल ही गया होगा, बट फिर भी मैं थोड़ा सा कंक्लूजन दे देता हूँ। जो Camera का आपको ऑप्शन मिलता है उसके हिसाब से दोनों फ़ोन काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस देते हैं। थोड़ा सा ये कॉन्ट्रास्ट ऐड करता है, ये काफ़ी हद तक नेचुरल ला करके देता है। हालांकि हाँ, मेगापिक्सल थोड़ा मोड़ा मतलब आपको लगेगा कि हाँ भाई ये ज़्यादा हो है तो यहाँ पर अच्छा निकल के आएगा, बट ऐसा नहीं है, प्रैक्टिकल यूज़ करोगे तो आपको आइडिया मिलेगा। लेकिन यहाँ पर से वीडियो टर्म्स में ना ये Narzo 70 में ना जो यहाँ पर फोर के दे दिया गया है, तो उससे अगर आप फोर के रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो थोड़ा एज तो मिलेगा ही। तो यहाँ पर से Camera वाइज मैंने जो भी एक्सपीरियंस किया आपके साथ शेयर किया है। अब आपको देखना है कि वीडियो आपके लिए ज़्यादा मैटर करता है या फोटोज आपको ऑब्वियसली क्या नेचुरल चाहिए या फिर नहीं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों के सॉफ्टवेयर को लेकर के। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि जो Realme का फोन Narzo 70 है उसमें आपको एंड्रॉइड 14 मिलता है और ये दो साल के अपडेट के साथ आएगा, तो ज़्यादा अपडेट्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। इस फोन में आपको एंड्रॉइड 13 मिलता है, तो ऑब्वियसली ये थोड़ा सा कम अपडेट्स के साथ आएगा। हालांकि यहाँ पर से जो लेयर्ड है ना, अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर से आपको MIUI की लेयरिंग देखने को मिलती है और यहीं पर ये Realme UI पे आधारित है। हालांकि हाँ, यहाँ पर ब्लोटवेयर डेफिनेटली आपको दोनों फोन्स में देखने को मिलते हैं, तो आपको ना अपने से खुद से अनइंस्टॉल करके यूज करना पड़ेगा और थोड़े मोड़े पुश नोटिफिकेशन ये सब मिलते रहते हैं, तो वो चीज़ तो है। लेकिन कस्टमाइजेशन ये सब भर भर के आपको दोनों फोन में देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। अब दोनों के प्रोसेसर की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आपको पोको में मिल रहा है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6080, यहाँ पर से Narzo 70 के अंदर मिल जाएगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050। ऑब्वियसली आपको स्कोर्स में डिफरेंसेस देखने को मिल जाता है दोस्तों। और स्टोरेज के स्पीड टेस्ट में भी ये बहुत ज्यादा डिफरेंस निकाल के देता है। UFS 3.1 है, यहाँ पर से 2.2 का मिलता है, तो ऑब्वियसली इसमें भी ना आपको डिफरेंसेस मिलेगा। और गीक बेंच स्कोर्स भी अगर मैं निकाल करके दिखाऊं तो यहाँ पर से realme Narzo 70 आगे निकल के आ जाता है। अब आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि पोको में आपको ना बेस मॉडल में ही एट जीबी वेरिएंट मिलता है, वही हमारे पास है, और इसका हायर मॉडल है हमारे पास जो कि एट जीबी के साथ देखने को मिलता है दोस्तों। अब चलो चेक कर लेते हैं कि दोनों में ना कौन सा ज्यादा अच्छा रैम मैनेजमेंट निकाल करके देता है। तो यहाँ पर से हमने ऐप्स को मतलब जो भी ओपन थे ना उनको मैंने क्लोज कर दिया। अब चलो चेक करते हैं बारी बारी से। तो यहाँ पर से सबसे पहले क्रोम को ओपन करते हैं, साथ ही में मैंने क्लिक किया था, I mean यहाँ पर से ना सिमिलर से टाइम में दोनों ओपन होकर के आए थे। Camera को हम एक साथ ओपन करते हैं तो I think इसमें पहले ओपन हुआ था। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से यूट्यूब को भी ओपन करके देखते हैं, तो यहाँ पर से रियलमी में पहले ओपन हुआ था। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से ना जो प्ले स्टोर है उसको भी हम ओपन करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर से साथ में मैंने क्लिक किया, यहाँ पर पहले ही ओपन हुआ था। तो ऑब्वियसली यहाँ पर से फ़र्क आपको देखने को मिलेगा क्योंकि ये प्रोसेसर भी अच्छा है, साथ ही साथ UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप है, तो इससे डेफिनेटली आपको एक्सपीरियंस में फ़र्क आएगा। और गेमिंग की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो पोको में आपको 40 FPS का ऑप्शन मिलता है, यहीं पर से Narzo 70 के अंदर आपको 60 FPS मिलेगा। और हमने यहाँ पर से गेमिंग करके चेक कर लिया भाई, Narzo 70 आपको ना काफ़ी अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस दे पाता है। और अगर आप गेमिंग वाइज एक फ़ोन खरीदना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं बोल सकता हूं भाई बिना कोई सोचे समझे आप Narzo 70 को देख सकते हैं, क्योंकि यहां पर आपको अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। साथ ही साथ नॉर्मल यूजर्स में भी ना Narzo 70 थोड़ा सा आगे निकल के आता है। अब ये जो फोन है इसको कब लेना चाहिए, क्योंकि देखो यहाँ पर एट जीबी का बेस मॉडल मिल जाता है कम प्राइस में, तो उस हिसाब से देखा जाए अगर आप कैजुअल गेमिंग ये सब करना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब आपको ना ज़्यादा गेमिंग नहीं करना है, then I think this is good option to go.
बट हाँ, अगर आपको सेम टाइम पे ज़्यादा गेमिंग करना है then I think Narzo 70 is the option जिसको आपके देखना चाहिए। अब मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस कर लेते हैं, तो दोनों में मैंने 100% वॉल्यूम रख दिया है, बारी बारी से सुनाता हूँ। तो नो डाउट यहाँ पर से आपको ना जो नार्जो का फ़ोन मिलता है उसमें डुअल स्पीकर दिया गया, तो उसकी वजह से क्वालिटी एंड डिटेल्स डेफिनेटली काफ़ी अच्छी हो जाती है दोस्तों। यहाँ पर से सिंगल स्पीकर है तो उसके हिसाब से लाउडनेस डिसेंट निकल के आता है। हालांकि यहाँ पर से डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है पोको के फ़ोन के अंदर, तो अगर आप वायर्ड ईयरफोन ये सब यूज़ करना पसंद करते हैं तो इससे एक्सपीरियंस थोड़ा बेटर ज़रूर हो जाएगा। और सिक्योरिटी वाइज साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है पोको में, यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। चलो साथ में टच करके देखते हैं, तो आप देख सकते हैं दोनों काफ़ी अच्छे से और जल्दी ओपन कर पाते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। यहीं पर से आपको मिल जाएगा फेस अनलॉक का फीचर भी, तो आप देख सकते हैं दोनों काफी अच्छे से ये ओपन कर पाते हैं। हालांकि ये ज्यादा फास्ट था एज कंपेयर टू Narzo 70। जहां तक रही बात दोस्तों 5G speed test की, तो आप देख सकते हैं दोनों में अच्छे रिजल्ट्स निकल के आए थे। अलग अलग टाइम में हमने यहाँ पर कैप्चर किया था। और कॉलिंग के लिए दोस्तों यहाँ पर से डिफरेंट डिफरेंट डायलर यूज किए जा रहे हैं। यहाँ पर से अगर आप पोको को देखते हैं तो इनका खुद का डायलर है, तो चुपके से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बट यहाँ पर से जो Narzo 70 है उसमें आपको गूगल डायलर देखने को मिलता है, तो सामने वाले को पता चल जाएगा, तो उसके लिए आपको ओ डायलर इंस्टॉल करना पड़ेगा प्ले स्टोर से जाके। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर की बात करते हैं तो Narzo 70 में आपको ना डेडिकेटेड देखने को मिलता है और ये काफी अच्छे से काम करता है, जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों। और पोको के अंदर भी यहाँ पर से हमने चेक किया, ये भी काफी अच्छे से रिस्पॉन्ड करता है। खैर अब चलो कुछ एक्स्ट्रास की बात कर लेते हैं, तो सार वैल्यू आप देख सकते हैं विद इन लिमिट में आपको दोनों फोन के मिलते हैं। बाकी सेंसर्स की बात करते हैं तो सारे यूजफुल सेंसर आपको दोनों फोन में दिए गए हैं दोस्तों। और एफएम रेडियो का जो ऑप्शन है ना वो आपको यहाँ पर से पोको के अंदर देखने को मिलता है। हालांकि एनएफसी का सपोर्ट आपको दोनों फोन में नहीं दिया जाएगा, तो इस चीज का ध्यान रखना। रियलमी के फोन में आपको रेन वाटर स्मार्ट टच मिल जाता है, तो थोड़े मोड़े पानी के छींटे भी अगर स्क्रीन पे रहेंगे तो अनवांटेड टचेस से ये बचेगा। इसके साथ साथ आपको एक मिनी कैप्सूल डिजाइन भी देखने को मिल जाता है रियलमी के फोन में। लेकिन हाँ, अगर आप पोको को देखते हैं तो आईआर सेंसर दिया गया, तो इसकी हेल्प से आप अपने टीवी को, एसी को कंट्रोल कर सकते हैं। और दोनों यहाँ पर से बजट वाले फोन है, तो उसके हिसाब से आपको हैप्टिक्स एवरेज टाइप के मिलते हैं। तो मैंने आपको दोनों फोन के रिगार्डिंग सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। अब देखो प्राइसिंग डिटेल्स आप यहाँ पर स्क्रीन पे देख लो दोस्तों। वैसे अगर आप फोन खरीदना चाहते हैं अनबॉक्स्ड यूनिट, तो आप मेरे वेबसाइट notereview.in में भी देख लेना जा करके। और अगर आपको किसी का प्राइस ज्यादा दिखेगा भाई तो ये समझना कि मैंने अपडेट नहीं किया है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर लेना और उसके बाद आप पे करके फिर बाय कर सकते हैं। खैर बात कर लेते हैं कि आफ्टर ऑल खरीदे तो खरीदे कौन सा। तो देखो यार, अगर आप पोको को देखते हैं तो इसमें ना आपको डिस्प्ले बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस करा देगा। Although in display fingerprint scanner नहीं है, बट I think ये लुक वाइज काफ़ी अच्छा लगता है, फोन काफ़ी ज़्यादा हल्का है, तो ये सारे ना इसके प्रोज हैं। और ऑन टॉप ऑफ that आपको एट जीबी का वेरिएंट मिल जाएगा कम प्राइस में अगर आप इससे कंपेयर करते हैं, तो ये सारे इसके प्रोज आपको डेफिनेटली मिलेंगे। और कैजुअली अगर आप गेम ये सब करते हो ना, then again आप इसको देख सकते हैं। बट सेम टाइम पे भाई आपको ना गेमिंग का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल का चाहिए, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, then I think this is the best option. और मैं ये बोल सकता हूँ कि भाई आप अगर गेमर साइड हो ना, देन डेफिनेटली आपको Realme का Narzo 70 के साथ जाना चाहिए। हालांकि यहाँ आपको सिक्स जी बी का मॉडल तो मिलेगा, थोड़ा पैसा ज़्यादा लगाना पड़ेगा एट जी बी के लिए, बट आपको यहाँ पर से यू एफ एस का 3.1 टाइप का स्टोरेज भी मिल जा रहा है, तो वो सारे इसके प्रोज डेफिनेटली हो जाते हैं। ब्लूटूथ के मामले में अगर दोनों में आपको मिलेंगे तो दोनों में आपको खुद से काम तो करना ही पड़ेगा। And camera experience more over देखा जाए आपको सिमिलर सा देखने को मिलता है, थोड़े मोड़े ऊपर नीचे आपको मिलेंगे। और बाकी जो चीज़ें हैं मैंने आपको थ्रू आउट द वीडियो तो बता ही दिया, तो आपको अभी तक तो पता चल ही गया होगा। बाकी आप कौन सा फोन खरीदोगे दोस्तों कमेंट करके मुझे जरूर बताना। दोनों के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, जा करके देखना, और Instagram पे भी जाके फॉलो कर लो भाई। बाकी चलो चैनल पे नहीं होंगे सब्सक्राइब करके जाना। तो चलो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.